नमस्कार दोस्तों, welcome back to civil outlook. तो हम करने वाले हैं top 40 expected most important question. ये क्वेश्चन आपके आने वाले सभी एग्जाम, जैसे कि ssc je का अभी आपने एग्जाम दिया होगा, तो उसमें अभी तक जितनी भी मैंने वीडियोस अपलोड की थी वहाँ से आपको बहुत से क्वेश्चन देखने को मिले होंगे। मैंने सेम स्टेटमेंट टाइप के भी क्वेश्चन कराए थे, वो भी आपको देखने को मिले होंगे। ओके, और uppcl की बात करें तो यहाँ भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसका जो लेवल है इन्हीं एग्जाम से मैच करता है। thdc JE exam भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जे jkssb भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, npcil के लिए भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ओके, तो वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा। इसमें हम लोग एफएम के 15 क्वेश्चन करेंगे और बाकी ये सारे जितने भी टॉपिक्स हैं हर एक का 5 क्वेश्चन करेंगे। ठीक है, इस तरह टोटल आपके 40 क्वेश्चन हो जाएंगे। हर एक क्वेश्चन को डिटेल में सॉल्व कराया जाएगा, उसके पीछे का लॉजिक क्या है उसके बारे में बात करेंगे, उससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट जो फैक्ट्स हैं उनके बारे में हम लोग बात करेंगे। इस वीडियो का एम रखते हैं हम लोग 40 लैक्स का, इस वीडियो का एम रखते हैं हम लोग 40 लैक्स का, और इस वीडियो की पीडीएफ फाइल आप हमारे Telegram channel से जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। ओके, तो चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन की ओर वन बाय वन। तो पहला क्वेश्चन है, alkalinity in water is express as M G per litre in terms of equivalent. तो एम जी पर लीटर में जो हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं एल्कलिनिटी को, वो किसके रेस्पेक्ट में बताते हैं। देखिए, अगर बात करें एल्कलिनिटी की, ठीक है, और हार्डनेस की, दोनों को हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं इक्विवेलेंट किसके, सी ए सी ओ थ्री यानी कि कैल्शियम कार्बोनेट, यानी कि option number A is the right answer. ठीक है, चलो ये बात समझ में आती है। अब एल्कलिनिटी का मतलब क्या होता है, एल्कलिनिटी एल्कलाइन यानी कि बेसिसिटी, यानी कि वो कौन सा होता है, नेगेटिव आयन कंसंट्रेशन होती है उसमें। कैसी कंसंट्रेशन होती है, नेगेटिव आयन कंसंट्रेशन। तभी तो ये जो हाइड्रोजन आयन है उसको क्या करता है, न्यूट्रलाइज करता है, यानी एसिडिटी को न्यूट्रलाइज करता है। यानी कि एल्कलिनिटी की एक कैसी प्रॉपर्टी है, बेसिसिटी वाली प्रॉपर्टी है। ठीक है, और एल्कलिनिटी कितने टाइप की होती है, मेजर 3 टाइप की होती है, कार्बोनेट, बाइकार्बोनेट और हाइड्रोक्सिल। ठीक है, और अगर बात करें हम लोग टोटल हार्डनेस की, तो टोटल हार्डनेस की जो रेंज है वो 2200 से लेके 600 क्या होती है हमारी एम जी पर लीटर। ओके, तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर। ओके, तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, the major difference between the disinfection and sterilization is. देखिए डिसइंफेक्शन और स्टरलाइजेशन में डिफरेंस क्या है, इसको हम लोग को बताना है यहाँ पे। ओके, ऑप्शन नंबर ए को देखते हैं, डिसइंफेक्शन एम्स एट रिमूवल और इनएक्टिवेशन, ठीक है, ऑफ ओनली पैथोजेनिक बैक्टीरिया। हाँ, डिसइंफेक्शन किसको मारता है, सिर्फ पैथोजेनिक बैक्टीरिया को मारता है या फिर उनको इनएक्टिवेट कर देता है। ठीक है, and viruses, while sterilization aim at removal of और inactivation of all micro organism including protozoa and parasites. ठीक है, ये भी सही है।
Okay, disinfection aims at either removal और inactivation of pathogenic micro organism, ये भी सही है। While sterilization aims at complete destruction of all micro organism, ये भी सही है। Sterilization is usually cheaper than disinfection, तो ये भी सही है। यानी कि option number D all of the above are the correct answer. देखिए जब भी ऑप्शन नंबर जो डी होता है ऑल ऑफ द अबव होता है तो आपको सारे ऑप्शन चेक करने होते हैं, कहीं ना कहीं वो चारों सही हो सकते हैं, या फिर ये भी हो सकता है उनमें से एक ही सही हो, या फिर आप एक को चेक कर लो कि एक गलत है तो ऑल ऑफ दिस इसका जो है वो आंसर नहीं होगा, सिर्फ एक ही ऑप्शन सही होगा। ओके, तो इस तरह आप चूज कर सकते हैं। तो इसका option number D is the right answer. Okay, तो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of these is the most effective chlorine residual for disinfection. देखिए जब हम लोग क्लोरीन डालते हैं तो वाटर से रिएक्ट करके वो एच ओ सी एल बनाता है, और एच ओ सी एल किसमें ब्रेक हो जाता है, ओ सी एल नेगेटिव में, क्योंकि ये हाईली क्या होता है, एक्टिव होता है। इसको बोलते हैं हम लोग हाइपोक्लोरस एसिड। ये कितना परसेंट होता है, एट्टी परसेंट होता है। ये कितना होता है, अप्रॉक्स ट्वेंटी परसेंट होता है। एक तरह से कह सकते हैं ये हीरो है मूवी का, ठीक है। ये बहुत ज़्यादा एक्टिव होता है। तो मोस्ट इफेक्टिव कौन सा होता है, एच ओ सी एल, जिसको वो हम लोग बोलते हैं हाइपोक्लोरस एसिड। ओके, यानी कि option number C the right answer according to the question. और हम लोग करते किस पर्पज से, डिसइंफेक्शन। डिसइंफेक्शन मतलब ओनली पैथोजेंस को मारना। ओके, तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन क्या कहता है, facultative bacteria are able to work in. देखिए तीन टाइप के मेजरली हम लोग, अ, ब्रॉडली क्लासीफाई करते हैं। एक होता है आपका एरोबिक, एरोबिक यानी कि जो काम करता है in the presence of oxygen, ठीक है। एक होता है एन एरोबिक, एन एरोबिक, एनएरोबिक वो एब्सेंस में काम करता है, ठीक है। एक होता है आपका फैकल्टेटिव, भाई वो दोनों में राजी है, वो ऑक्सीजन के प्रेजेंस में भी काम कर लेगा और एब्सेंस में भी काम कर लेगा, ठीक है। यानी कि फैकल्टेटिव बैक्टीरिया क्या होता है, presence as well and in absence of oxygen, ठीक है। यानी कि option number C the right answer. अब मैं आपका एक मिथ क्लियर कर देता हूँ एनाएरोबिक के बारे में। देखिए कोई भी टाइप का माइक्रो ऑर्गेनिज्म हमेशा उसको ऑक्सीजन की नीड होती है, एनर्जी की नीड होती है फूड को कंज्यूम करने के लिए, ठीक है। एनारोबिक में क्या होता है, उसमें फ्री ऑक्सीजन होती है। कैसी ऑक्सीजन होती है एनारोबिक के लिए? फ्री ऑक्सीजन होती है। लेकिन एनारोबिक की कंडीशन में ये क्या करता है, मॉलिक्यूल्स की जो कंपाउंड की जो ऑक्सीजन है उसको ब्रेक करता है। इसी वजह से ये स्लो प्रोसेस भी है। ऑक्सीजन यहाँ भी यूज होती है लेकिन यहाँ पे फ्रीली अवेलेबल ऑक्सीजन नहीं होती है, ठीक है। तो अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा इंटरव्यू में कि क्या एनारोबिक बैक्टीरिया ऑक्सीजन की एब्सेंस में काम करता है, तो आंसर होगा नहीं, वो फ्री ऑक्सीजन की एब्सेंस में काम करता है। लेकिन ऑक्सीजन की नीड होती है जो वो कंपाउंड्स को ब्रेक करके लेता है। ओके, यानी कि option number C the right answer according to the question. तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Flocculation is a process of, देखिए दो चीजों में कंफ्यूजन है बहुत ज्यादा बच्चों को, एक है कोगुलेशन, एक है फ्लॉकुलेशन। ठीक है, कोगुलेशन यानी कि हम लोग कोगुलेंट मिलाते हैं, कोगुलेंट मिलाते हैं। ठीक है, कोगुलेंट यानी कि ए-, जिस एक तरह से एलम, एलम का फॉर्मूला क्या है, A L two S O four का whole thrice dot eighteen H two O. ठीक है, एलम मिलाते हैं। अगर बात आ गई कोगुलेंट की, तो कोगुलेंट की जो ऑप्टिमम डोज होती है उस वो कितनी होती है हमारी, टेन टू थर्टी पीपीएम, यानी कि एमजी पर लीटर। और ऑप्टिमम डोज के लिए हम लोग कौन सा टेस्ट करते हैं, जार टेस्ट करते हैं, जार टेस्ट करते हैं। कोगुलेंट क्यों मिलाते हैं, कोगुलेंट उन कंपाउंड्स के लिए मिलाते हैं जो इम्प्योरिटीज के लिए मिलाते हैं जो सेटल नहीं कर पाती, क्योंकि उनकी जो, अ, डेंसिटी है, देखो डेंसिटी का कॉन्सेप्ट क्या है, अगर किसी भी पार्टिकल की डेंसिटी और डेंसिटी ऑफ लिक्विड से ज़्यादा है तो वो सेटल कर जाएगा, बराबर है तो वो उसके सस्पेंशन में रहेगा, लेस देन है तो वो फ्लोट करेगा। ठीक है, अगर डेंसिटी उससे आपकी इक्वल या फिर लेस देन है तो वो सस्पेंशन में रहेगा या फिर फ्लोट करेगा। तो ऐसे जो डिसॉल्व कोलोइडल पार्टिकल्स होते हैं तो वो क-, क्या करते हैं, सेटल नहीं हो पाते। तो हम लोग क्या करते हैं, कोगुलेंट मिलाते हैं। कोगुलेंट मिलाने से होता क्या है, जो छोटे-छोटे पार्टिकल सस्पेंशन में होते हैं वो आपस में मिल जाते हैं, इसको हम बोलते हैं फ्लोकुलेशन। दो चीज हो गई, हमने केमिकल ऐड किया किसी भी, अ, कंटेनर में, उसको बोलते हैं हम लोग फ्लोकुलेशन, सॉरी उसको बोलते हैं हम लोग कोगुलेशन। कोगुलेंट ऐड करने की प्रोसेस को बोलते हैं कोगुलेशन। लेकिन जब वो कोगुलेंट आ जाता है तो हम लोग स्लोली उसको मिक्स करते हैं, मिक्स करके जो फ्लॉक बनते हैं यानी गुच्छे बनते हैं, छोटे-छोटे पार्टिकल्स आपस में बड़े हो जाते हैं, जिससे उसका, अ, जो डेंसिटी है वो ज़्यादा हो जाती है, वो सेटल डाउन हो जाता है। ठीक है, तो ये फ्लॉक बनने की प्रोसेस को हम लोग बोलते हैं फ्लॉकुलेशन। कोगुलेंट यानी कि केमिकल ऐड किया तो वो कोगुलेशन हो गया। उस केमिकल की प्रोसेस यानी हेल्प से जो छोटे-छोटे पार्टिकल्स है वो आपस में मिलकर एक बड़ा गुच्छा बनाते हैं, इसको हम लोग फ्लॉक बोलते हैं। तो इस प्रोसेस को फ्लॉकुलेशन बोलते हैं। ठीक है, क्लियर हो गया। अब ऑप्शन, ऑप्शन को देखते हैं हम one by one. Option A क्या कहता है, अ, mixing of the water table. Option A क्या कहता है, mixing the water and coagulant allowing the formation of large particle of floc, यानी कि ये सही आंसर है। ठीक है, लेकिन बाकी सारे भी चेक करने हैं कि इससे भी कोई अच्छा आंसर हो सकता है क्या, क्योंकि हमको बेस्ट अप्रोप्रिएट आंसर देना पड़ता है जो सबसे ज़्यादा अच्छा होता है। ठीक है, बी को देखते हैं, removing relatively large floating and suspended debris. देखिए तो ये एक अलग प्रोसेस है, ये सेडिमेंटेशन एक अलग प्रोसेस है। हमसे यहाँ फ्लोकुलेशन के बारे में बात किया गया है, ये सेड-, ये सेडिमेंटेशन का पार्ट है, तो ये तो गलत है। ठीक है, ऑप्शन सी क्या कहता है, ऑप्शन सी को देखते हैं, flow which is slowed enough so that the gravity will cause the floc to settle. देखिए सेटलमेंट एक अलग प्रोसेस है, ये सेडिमेंटेशन का पार्ट है, ठीक है। हम लोगों से सिर्फ फ्लॉकुलेशन पूछा है, होता तो ये भी है, लेकिन फ्लॉकुलेशन के रेस्पेक्ट में जो सबसे अच्छा आंसर है वो अभी तक ये है। डी को देखते हैं, mixture of solid and liquids, तो ऐसा कुछ नहीं होता है, ठीक है। तो सेटलिंग टैंक, फिर बोला वही बात आ गई सेटलिंग टैंक, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए जो is the right answer according to the question, okay. ये आपको जो भी पीडीएफ फाइल मिलेगी वो एकदम क्लियर मिलेगी, ठीक है। ये सारी चीज़ें आपको नहीं मिलने वाली इसमें, जो भी मैंने इसमें ऊपर लिखा है, ठीक है। तो option number A is the right answer according to the question, okay. तो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कहता है, the effective span of simply supported deck slab is computed as. देखिए सिंपली सपोर्टेड बीम हो या फिर स्लैब हो, तो उस कंडीशन में क्या होता है, ये हमारी बीम है जैसे, ठीक है, ये बीम है, तो ये हमारा क्लियर स्पान हो गया, ठीक है। यहाँ से यहाँ तक इन दोनों सपोर्ट्स के बीच की डिस्टेंस को, इसको बोलते हैं हम लोग इफेक्टिव स्पान, या फिर क्लियर स्पान में हम लोग इफेक्टिव डेप्थ यहाँ तक जो टेंसाइल रीइंफोर्समेंट तक होती है इसको हम लोग ऐड कर देते हैं, तो इसको भी हम लोग इफेक्टिव स्पान बोलते हैं। और इन दोनों में से जो भी मिनिमम होता है उसको हम लोग लेते हैं, ठीक है। अब ऑप्शन ए और बी को देखते हैं, clear span plus effective depth, clear span ये हो गया, इफेक्टिव डेप्थ हो गया, तो ये भी सही है। बी क्या है, clear span plus bearing width, bearing यानी कि एक सपोर्ट्स, जो बेयरिंग यानी ट्रांसफर करती है, यानी सपोर्ट्स को हम लोग बेयरिंग बोलते हैं, तो ये भी सही है क्योंकि हम लोग बाय डिफॉल्ट क्या करते हैं, दोनों की जो विड्थ है वो इक्वल लेते हैं, तो हाफ हाफ वन हो जाएगी तो बेयरिंग ऑफ विड्थ हो जाएगी, तो ये भी सही है। सी क्या है, मैक्सिमम ऑफ ए और बी, तो ये गलत है, मैक्सिमम नहीं लेते हम लोग, ठीक है। डी को देखते हैं, minimum of A and B, यानी कि option number D is the right answer according to the question, okay. तो ऑप्शन नंबर डी एक राइट आंसर है, ओके। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन क्या कहता है, in an over reinforce section. Over reinforce का मतलब है, सीधा आपको आना चाहिए याद कि ओवर रीइंफोर्स जहां पे बोल दिया तो उसका मतलब है X A is greater than X C, ठीक है। Option A B C D सबको चेक करते हैं। Steel reinforcement is not fully stress to its permissible value, तो ये सही है, ठीक है। लेकिन इस कंडीशन में क्या होता है, कंक्रीट अपनी परमिसिबल वैल्यू तक पहुंच जाता है। बी को देखते हैं, concrete is not fully stress, तो कंक्रीट तो फुली स्ट्रेस हो जाता है, तो ये गलत है। आइदर ए और बी का मतलब नहीं बनता क्योंकि ए एक राइट आंसर है। डी को देखते हैं, बोथ ए एंड बी, क्योंकि ए ही राइट आंसर है तो बोथ भी नहीं बनता है, तो option number A is the right answer according to the question, okay.
तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Aspect ratio is the ratio of, तो हम लोग जानते हैं जो हम लोग स्लैब पढ़ते हैं तो हम लोग बात करते हैं स्लैब के केस में one way slab, two way slab, तो हम लोग किसके रेस्पेक्ट में बात करते हैं, हम लोग बात करते हैं एस्पेक्ट रेशियो, यानी कि L Y by L X अगर लेस देन टू है तो उसको टू वे स्लैब बोलेंगे, अगर लेस देन, अ, ग्रेटर देन, अगर ग्रेटर देन टू है तो उसको हम लोग वन वे बोलेंगे। तो क्या होता है, एल वाई लॉन्गर होती है और एल एक्स स्मॉलर होती है, यानी कि लॉन्गर टू शॉर्टर स्पान का रेशियो को हम लोग क्या बोलते हैं, एस्पेक्ट रेशियो, यानी कि option number A is the right answer according to the question. Okay, तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। A rectangular slab six by eight metre design as, देखिए रेक्टेंगुलर स्लैब बात बोलिए तो एल वाई कितना हो गया अपना एट हो गया, एल एक्स कितना हो गया सिक्स हो गया, तो एट बाई सिक्स की जो वैल्यू होगी वो लेस देन टू होगी, सीधा फंडा लेस देन टू होगी। अगर वो लेस देन टू है तो वो क्या होगी, टू वे होगी, यानी कि टू वे स्लैब होगी। अगर ग्रेटर देन टू आता, मान लीजिए अगर ग्रेटर देन टू आता तो उस केस में क्या होती, तो वन वे होती, यानी कि ऑप्शन नंबर जो बी है वो राइट आंसर है according to the question. Okay, तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन क्या कहता है, when slab is directly supported on column without beams it is known as. जब जो हमारी कॉलम जो होता है हमारा, ठीक है, ये हमारी स्लैब है, ठीक है, तो हम लोग बीच में बीम्स नहीं होती, क्योंकि बीम्स लगाते हैं ना यहाँ पे, जैसे आप लोगों ने बीम्स देखी, तो बीम्स को हटा के हम लोग डायरेक्टली उसको हम लोग कॉलम पे सपोर्ट कर देते हैं, ठीक है। तो ऐसी स्लैब को क्या बोलते हैं हम लोग, तो उसको बोलते हैं हम लोग फ्लैट स्लैब, यानी कि option number C is the right answer according to the question. Okay, तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, the stress level below which a material has high probability not failing under reversible of stress is known as, यानी मैक्सिमम किस लेवल की स्ट्रेस होगी जिसके अंडर वो फेल नहीं होगा लेकिन उसके बियॉन्ड फेल हो जाएगा, ठीक है, इतनी प्रोबेबिलिटी होती है कि वो उस स्ट्रेस लेवल पे फेल नहीं होगा, तो उसको बोलते हैं हम लोग एंड्योरेंस लिमिट, यानी कि option number B is the right answer according to the question. Okay, तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, what is the creep. Creep is gradual increase of, देखिए क्रीप इंक्रीज होता है तो क्रीप पहले किस टाइप की स्ट्रेन है, इलास्टिक स्ट्रेन है या फिर प्लास्टिक स्ट्रेन है। देखिए क्रीप क्या होता है, आफ्टर कंस्ट्रक्शन, जब हमारा कंस्ट्रक्शन कंप्लीट हो जाता है और जो हमारा कंक्रीट है वो हार्ड हो जाता है, हार्ड हो जाता है, ठीक है, हार्ड होने के बाद ये प्रोसेस अप्लाई होती है, यानी कि ये तो इलास्टिक स्ट्रेन तो है नहीं हमारी, ठीक है, तो ये हमारी कैसी स्ट्रेन है, प्लास्टिक स्ट्रेन है। अगर हमारा मेरा कोई भी यहाँ पे ब्लॉक रखा हुआ है तो इस ब्लॉक की वजह से इसमें जितना भी डिफ्लेक्शन होगा, डिफॉर्मेशन आएगा, स्ट्रेन डेवलप होगा, तो वो प्लास्टिक स्ट्रेन होगा और मैं इसको रिमूव नहीं करूंगा, यानी कि ये लोड डेड लोड होगा। कौन सा लोड होगा, डेड लोड होगा, ठीक है, यानी कि लोड चेंज नहीं होगा। तो with time at constant load, यानी कि option number A is the right answer. यानी कि क्रीप क्या होता है, क्रीप वेरीज विद टाइम, और इसका जो है आपका लोड है वो एक तरह से हम लोग कह सकते हैं डेड लोड या फिर कांस्टेंट लोड बोलते हैं, ठीक है। अगर बात आ गई क्रीप की, तो क्रीप की जो टर्मिनल वैल्यू होती है, जो क्रीप की टर्मिनल वैल्यू होती है वो कितने टाइम में अचीव होती है, फाइव ईयर में। ये इंपॉर्टेंट है कि आपसे पूछा जा सकता है कि क्रीप की जो टर्मिनल वैल्यू है वो कब अचीव होती है, तो वो पाँच साल में अचीव होती है, ठीक है। इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, option number A, plastic strain with time at constant load. Okay, तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, a mild steel bar in two parts having equal length, यानी कि कोई हमारी माइल्ड स्टील है, ठीक है, उसके टू पार्ट्स हैं, इक्वल लेंथ है, यानी कि एल, ठीक है। अब हम, मैं एक बार क्वेश्चन को आपको पढ़ के बता देता हूँ, उसको किस तरह शॉर्ट वे में ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व करना है उसके बारे में बात करेंगे, ठीक है। फिर से रिपीट करता हूँ क्वेश्चन को, mild steel bar in two parts having equal length, क्या है हमारी लेंथ इक्वल है, the cross section area of part A is double that of part two, यानी कि ए वन हमारा क्या है, ट्वाइस है ए टू का, ठीक है। Carries an axial load P, यानी कि दोनों लोड लेते हैं P, then the ratio of elongation in part one that of part two, यानी कि delta one by delta two. Delta क्या होता है, डेल्टा है होता है हमारा P L by A E, ठीक है। तो लोड कांस्टेंट है तो पी से मतलब नहीं है, लेंथ कांस्टेंट है तो लेंथ से मतलब नहीं है, ई कांस्टेंट है तो ई से ही मतलब नहीं है, क्योंकि एक ही जो माइल्ड स्टील बार है उसी की दो पार्ट्स हैं, यानी कि मटेरियल भी सेम है, यानी कि हम लोग कह सकते हैं deflection inversely proportional of area, ठीक है। तो हम लोग इस ये रिलेशन बन गया हमारा, ठीक है। ये शॉर्ट तरीका है, ठीक है, सबको कैंसिल करने के बजाय हम लोग जानते हैं किसके रेस्पेक्ट में बात हो रही है, तो हम लोग बोल सकते हैं कि delta one is equal to one upon A one, ठीक है। और इसको हम लोग डेल्टा टू से डिवाइड करेंगे तो डेल्टा टू से डिवाइड करेंगे तो ऊपर क्या बन जाएगा, ए टू, ठीक है। और हम लोग जानते हैं कि ए टू तो हम लोग ऐसे लिखेंगे, ए वन किसके बराबर है, ए वन बराबर ए टू ए टू, यानी कि टू ए टू, यानी कि ए टू से ए टू कैंसिल हो गया, तो आंसर क्या आया, वन बाय टू। इस तरह चीज़ों को कैंसिल करना इससे बढ़िया जो जो इक्वल है उसको पहले ही आप एलिमिनेट करते जाओ, ठीक है। यानी कि option number one by two, यानी कि option number C is the right answer according to the question. Okay, तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। The principal stress at a point in a plane strain element are 500 newton per M M square by axially, ठीक है। यानी कि ये हमारा कोई ब्लॉक है, इस तरह मैं ब्लॉक बना लेता हूँ यहाँ पे, ये इस साइड भी इस तरह लग रही है, हम लोग एज्यूम कर लेते हैं, टेंसाइल मान लेते हैं, क्योंकि यहाँ पे टेंसाइल या फिर कंप्रेसिव बोला नहीं है तो हम लोग टेंसाइल लेके चलते हैं। ये भी 500 है, ये भी 500 है, ठीक है। Normal stress on a plane inclined at 45 degree to the X axis, यानी कि हम लोग ऐसे बनाते हैं मोर सर्कल अगर हम लोग बनाएँ तो हमारा ये कितना, हमारा ये, ये भी 500 है, ठीक है। और यहाँ से बाइक्सियल ही है, ठीक है। तो बाइक्सियल की कंडीशन में तो ये भी सिग्मा वन है, ये भी सिग्मा वन है, ठीक है। तो दोनों में तो ये एक डॉट रिप्रेजेंट करेगा, डॉट रिप्रेजेंट करेगा। और ये 45 डिग्री पे ही बोल दें तो हमारे जो नॉर्मल स्ट्रेस है वो कितना रहेगा, वो फिर 500 ही रहेगा, ठीक है, क्योंकि sigma one equal to sigma two है और सेम नेचर के हैं, अपोजिट नेचर के होते तो यहाँ यहाँ बन जाता, लेकिन सेम नेचर के हैं तो sigma one equal to sigma two, और जितने भी सिग्मा होंगे वो सिग्मा वन और टू के बराबर होंगे, यानी कि ऑप्शन नंबर जो बी है वो एक राइट आंसर होगा। ओके, क्योंकि सेम नेचर के हैं, क्योंकि यहाँ पे बोला नहीं है डिफरेंट नेचर का, तो हम लोग बाय डिफॉल्ट सेम नेचर का लेके चलेंगे। ओके, यानी कि option number B is the right answer according to the question. Okay, अगला क्वेश्चन है, survey of India was publishing top sheet using a scale. तो survey ऑफ इंडिया कौन सा स्केल यूज करती है, one ratio five into ten to the power four. Okay, यानी कि option number D is the right answer according to the question. Okay, तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन क्या कहता है, the needle of a magnetic compass is generally supported on. देखिए जो मैग्नेटिक कंपास होता है तो उसकी नीडल हम लोग कहाँ पे सपोर्ट करते हैं, हम लोग करते हैं ज्वेल बेयरिंग पे, यानी कि option number D is the right answer according to the question. Okay, तो अगला क्वेश्चन है, the bearing of line A B is 150 degree and the angle A B C is 124 degree, the bearing of line B C is. देखिए ये हमारी लाइन है ए, ठीक है, ये और ये कितना है, ये हमारा 150 डिग्री है। ओके, ये हमारा बी पॉइंट है, ठीक है, क्योंकि ये मैं इसको एक दोबारा क्लियर करके बनाता हूँ, ठीक है, कि ये इस तरह हमारा, ओके, ये हमारा पॉइंट ए है और यहाँ से ये थोड़ा बैक करना पड़ेगा इसको दोबारा फिर से, ठीक है, ये ए है, ओके, ये बी है, ओके, ये कितना है, ये पॉइंट, ये 150 डिग्री है, तो ये 30 डिग्री बचा। अगर ये 30 डिग्री है तो वर्टिकली जो हमारा जेड वाला प्रोसेस होता है जेड करके, तो ये भी कितना होगा, ये भी 30 डिग्री होगा, ठीक है, ये बी पॉइंट है। और यहाँ से एक लाइन जाएगी हमारी सी के लिए ओर, तो ये कितना एंगल है हमारा 124 डिग्री। हमको बताना कितना है ये वाला एंगल। जब हम लोग 124 में से 30 घटा देंगे तो कितना बचेगा 94 डिग्री, यानी कि बेयरिंग ऑफ बीसी कितनी निकल गई है हमारी 94 डिग्री, यानी कि option number A is the right answer according to the question. Okay, कुछ ऐसा ही मिलता जुलता क्वेश्चन इस बार ssc je में ही पूछा गया था, जिसमें आपको शायद डिफ्लेक्शन के थ्रू बताना था, ठीक है।
अगला क्वेश्चन की ओर देखते हैं हम लोग। द डब्ल्यू सी बी यानी कि whole circle bearing of line A B and B C are 50 degree and 120 degree respectively, the deflection angle of B from A B to B C in degree. देखिए ये लाइन ए और बी हमारी इस तरह जा रही है, ठीक है, ये ए पॉइंट हमारा, तो ए से जो बी पे जो बेयरिंग है वो कितनी है, 50 डिग्री है, कितनी है ये, 50 डिग्री है, ठीक है। और बी से सी है जो, बी से जो सी है जी, मेरा बी पॉइंट है, सी है जो वो कितनी है, 120 डिग्री, ठीक है। तो डिफ्लेक्शन एंगल यानी कि अगर मैं इसको स्ट्रेट बढ़ाऊं तो ये कितना डिफ्लेक्ट हो गई डायरेक्शन से, तो वो मुझे बताना है। देखिए तो ये यहाँ से 50 है तो ये भी यहाँ से 50 होगा क्योंकि स्ट्रेट लाइन है, ठीक है, 50 होगा। ये पूरा 120 है, 120 में से 50 घटा दूंगा तो ये वाला एंगल आ जाएगा ना मेरा, तो ये कितना आएगा, 70 डिग्री, यानी कि option number B is the right answer according to the question. Okay, तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन क्या कहता है हमारा, तो ये सेम रिपीट हो गया क्वेश्चन, ठीक है, ओके, इसको छोड़ दें फिर। Okay, okay, the combined correction for a curvature and refraction of for a distance of 1400 metre is. देखिए तो हम लोग करेक्शन जानते हैं, जो कंबाइंड करेक्शन जो होता है हमारा वो क्या होता है, 0.0673 डी स्क्वायर। डी किस में होता है, किलोमीटर में होता है, किस में होता है, किलोमीटर में होता है, ठीक है। जब आप इसको सॉल्व करोगे तो आपका आंसर आएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि 0.132 metre will be the right answer, ठीक है। और जो कंबाइंड करेक्शन होता है वो ऑलवेज क्या होता है हमारा, नेगेटिव होता है। ओके, तो अगला क्वेश्चन क्या कहता है, the smallest length then can be drawn on a map is, तो वो कितना होता है, वो होता है आपका 0.25 एम एम, यानी कि option number D is the right answer according to the question. Okay, यानी कि एक जिस तरह मैं डॉट कर रहा हूँ ना, तो ये कितना है, ये कितना मेजर कर सकते हैं मिनिमम स्मॉलेस्ट, ये, ये कितना पॉइंट आपका टू फाइव एम एम, कितना है point two five M M, ठीक है। तो अगला क्वेश्चन क्या कहता है, a plate load test is useful to, ठीक है। तो हम लोग जो प्लेट लोड टेस्ट करते हैं तो हम लोग उससे क्या क्या चीज़ें मेजर कर पाते हैं, बेयरिंग कैपेसिटी, ठीक है, ये भी मेजर करते हैं, सेटलमेंट ऑफ फाउंडेशन ये भी मेजर करते हैं, यानी कि option number C both bearing capacity and settlement of foundation will be the right answer according to the question. Okay, अब मैं आपको बताता हूँ जो कुछ फॉर्मूले इंपॉर्टेंट है, ठीक है, इस पर ड्रॉ नहीं हो पाएंगे शायद, तो मैं आपको एक रफ आइडिया देते, देता हूँ। Settlement of footing upon settlement of plate equal to width of footing upon width of plate, ये फॉर्मूला किसके लिए होता है, ये होता है क्ले के केस में, ठीक है। अगर हम वहीं सैंड की बात करें तो यहाँ width of plate plus 0.3 upon width of footing, ये सब मीटर में रखना है, ठीक है, plus 0.3 इसका पूरे का क्या कर देते हैं हम लोग, होल स्क्वायर, ठीक है। अगर आप लोगों को जरा भी फॉर्मूले का आइडिया होगा तो मैं क्या लिख रहा हूँ, इस समय मेरे पास पेन नहीं है, जो भी मैं लिख रहा हूँ वो माउस से लिख रहा हूँ, तो आप लोग समझ जाएंगे उसको। ओके, तो अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कहता है हमारा, a deep 10 metre sand stratum, ठीक है, कितना है, 10 metre deep sand stratum of bulk density 20 kilometre per metre cube is having a water table at 2 metre below the ground level, यानी कि ये हमारा इस तरह है, ठीक है, ये हमारा कितना है, पूरा 10 मीटर का है, ठीक है। और इसकी बल्क डेंसिटी कितनी है, गामा बी की बात करूँ तो कितनी है, 20 है। वाटर टेबल कितना है, 2 metre below the ground level, यानी कि वाटर टेबल हमारे यहाँ नहीं है, कहाँ पे, यहाँ में है, तो ये कितना बचा मेरा, 8 मीटर बचा, ठीक है। Assuming the density of water is 10 kilometre per metre cube, the effective stress in kilometre per metre square at 10 metre below the ground level, ठीक है। तो हम लोगों को यहाँ पे बताना है इस पॉइंट पे, तो 2 मीटर तो हमारा बल्क है, तो 2 इंटू कितना कर दूंगा, 20 कर दूंगा, ठीक है। और 8 मीटर मेरा कितना सबमर्ज्ड है, सबमर्ज्ड है यानी कि 20 में से 10 घटा दूंगा तो 10 बचेगा, ठीक है। यानी कि 40 प्लस 80 इसको ऐड करोगे तो 120 आपका आंसर आएगा, ठीक है। मैंने एक डायरेक्ट फॉर्मूले की तरह आपको करके दिखाया है ये, ठीक है, शॉर्ट में। तो option number B will be the right answer according to the question. Okay, तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो अगला क्वेश्चन क्या कहता है, the unified soil classification system was originally developed by, तो ओरिजिनली डेवलप्ड किसने किया गया था, वो करा था कैस ग्रांडे ने, यानी कि option number D is the right answer according to the question. Okay, तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन क्या कहता है, the void ratio pressure diagram is shown in the figure, the coefficient of compressibility. देखिए कंप्रेशन इंडेक्स अलग है, कोफिशिएंट ऑफ कंप्रेसिबिलिटी अलग है, ठीक है। तो हम लोग कंप्रेसिबिलिटी की बात कर देते हैं तो उसमें हम लोग ये टॉपिक्स पढ़ते हैं। तो कोफिशिएंट ऑफ कंप्रेशन क्या होता है हमारा, तो वो होता है हमारा, यहाँ पे लिखता हूँ, ठीक है, ये होता है हमारा change in effective stress upon changing in effective pressure, ठीक है, चेंज इन आपका वॉइड रेशियो, ठीक है, change in void ratio upon change in effective stress, ठीक है, लिखा सही था बोला गलत था, ओके। तो चेंज इन हमारा इफेक्टिव जो स्ट्रेस है कहाँ से कहाँ तक चेंज हुआ हमारा, यहाँ से यहाँ तक चेंज हुआ, ठीक है। पहले 17 था, उसका 17.5 हुआ, तो कितना चेंज हुआ यहाँ पे हमारा 0.5 का चेंज हुआ। और इफेक्टिव स्ट्रेस कितना चेंज हुआ, 7 था एक बार पे, तो, तो कितना हो गया 0.6 हो गया, यानी 0.1 का चेंज हुआ। तो 1/5 करोगे तो आपका कितना आएगा, अ, 0.2, यानी कि आपका C, option number C will be the right answer, 0.20 metre square per ton, ठीक है। तो क्योंकि सब यूनिट्स का ध्यान रखना, क्योंकि ये टन पर मीटर स्क्वायर में दे रखा है आपको यहाँ पे प्रेशर, तो ये भी आंसर मीटर स्क्वायर पर टन में ही आएगा। ओके, तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन क्या कहता है हमारा, An oil of specific gravity 0.9 contain in, in a vessel, यानी कि कोई भी हमारा ऑयल है जिसकी स्पेसिफिक ग्रेविटी क्या है हमारी 0.9। स्पेसिफिक ग्रेविटी क्या डिनोट करती है, कोई भी लिक्विड हमारा जो वाटर से कितना लाइट है या फिर हैवी है वो रिप्रेजेंट करता है। 0.9 है यानी कि लेस देन 1 यानी कि हमारा लाइट है, लाइट यानी कि वाटर के ऊपर वो फ्लो करेगा। ओके, अगला क्या बोलता है, at a point the height of oil is 40 metre, यानी कि हाइट ऑफ ऑयल कितनी है 40 मीटर, यानी कि इसी ऑयल की बात कर रहा है वो, ठीक है। And for the density of water is 10 kilogram per metre cube, the corresponding height of the water at that point will be. देखिए तो एक शॉर्ट फॉर्मूला मैं बताता हूँ आपको, S one upon into H one equal to S two into H two, ठीक है। तो एस वन कितना है, एस वन हमारा जीरो पॉइंट नाइन है, एस यानी कि स्पेसिफिक ग्रेविटी, उसकी हाइट कितनी है 40 मीटर है। एस टू क्या हमारा वाटर है, तो वाटर की जो स्पेसिफिक ग्रेविटी 1 होती है, तो हम, और एच टू क्या है हाइट ऑफ दैट लिक्विड यानी कि वाटर की, तो नौ चौक छत्तीस यानी कि थ्री पॉइंट आपका thirty six metre will be the right answer according to the question. Okay, यानी कि option number C the right answer. Okay, तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन क्या कहता है, the velocity distribution for a plate is given by u is equal to 0.5 y minus y square, where v is the velocity in meter per second at a distance y meter above the plate. If the dynamic viscosity of the fluid is 0.9 Newton second per meter square, then what will be the shear stress at 0.20 meter from the boundary? ठीक है, यानी कि ये हमारा एक फिक्स बाउंड्री होती है इस तरह, ठीक है। यहाँ पे वो कोई भी प्लेट मूव कर रही है, ये डिस्टेंस y है, तो आपको जो डायग्राम होता है वो कुछ इस तरह होता है, ठीक है, इस तरह वेलोसिटी का वेरिएशन होता है आपका। ओके, तो अपने को बताना है कि अपने को यहाँ पे शेयर स्ट्रेस बतानी है, तो टाउ जानते हैं, टाउ क्या होता है हमारा mu into D U upon D Y. Mu कितना दे रखा है अपने को यहाँ पे 0.9, ठीक है। ध्यान रखना है जो डायनेमिक विस्कोसिटी है उसकी unit newton second per metre square, तो किसमें है, एम के एस में है। अगर ये वहीं हम लोग सी जी एस में बात करें तो पॉइज या फिर सेंटी पॉइज भी बोला जा सकता है, तो आपको यूनिट का कन्वर्जन, कन्वर्जन भी आना चाहिए, ठीक है। अपने को क्या नीड है यहाँ पे D U upon D Y, तो D U upon D Y करेंगे तो 0.5 बचेगा, ठीक है, माइनस का करेंगे और टू वाई बचेगा। कितनी डिस्टेंस पे बतानी है अपने को यहाँ पे, यहाँ पे बताना है कितने पे, एट 0.20 मीटर, ठीक है, यानी कि 0.5 तो यहाँ पे रहेगा, माइनस टू इंटू जीरो पॉइंट टू, ठीक है, तो ये इसको सॉल्व करेंगे तो 0.1 आएगा, ठीक है, इंटू जीरो पॉइंट वन, ठीक है, तो ये आएगा 0.09 न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। यूनिट का भी ध्यान रखना है, यानी कि option number D will be the right answer according to the question. Okay, तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हाँ, दो वही क्वेश्चन आ गया। पॉइज हैज द यूनिट ऑफ, तो पॉइज को यूनिट क्या होती है, newton second per metre square. तो इसको देख के आप बता दोगे अगर आपको सीजीएस में नॉलेज नहीं है। न्यूटन को सीजीएस में हम लोग किससे रिप्रेजेंट करते हैं, डाइन में। सेकंड को किस तरह रिप्रेजेंट करते हैं हम लोग, सेकंड में। मीटर को किस तरह रिप्रेजेंट करते हैं, सेंटीमीटर में। तो सेंटीमीटर का स्क्वायर कहाँ पे है, तो ये है, एक ही ऑप्शन है, newton dyne second per centimetre square, यानी कि option number D is the right answer according to the question. Okay, तो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कहता है हमारा, which of the one is the use of flow net in fluid mechanics. तो हम लोग जानते हैं हमारा फ्लो नेट हम लोग ड्रॉ करते हैं तो उसमें हम लोग किस पर्पज से करते हैं, to determine the stream line and equipartition line. तो ये तो गलत है, ऐसा इसके लिए हम लोग करते ही नहीं है। To determine the downward lift pressure above hydraulic structure, तो ये भी एक तरह से सही है, लेकिन हम लोग को बेस्ट चेक करना है, ठीक है। To determine the viscosity of the given boundaries for a fluid, तो विस्कोसिटी एक फ्लूइड की प्रॉपर्टी, इसको हम लोग डिटरमाइन नहीं करते। ये जैसे परमेबिलिटी एक प्रॉपर्टी है, उस तरह विस्कोसिटी एक प्रॉपर्टी है, ठीक है। To design the hydraulic structure, yes, ये एक सबसे बेस्ट आंसर है, ठीक है। ऑप्शन बी को देखते हैं, to determine the downward lift pressure above hydraulic structure, तो ये भी कहीं मैच नहीं करता है, ठीक है। तो option number D, to design the hydraulic structure is the best answer. Okay, तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। इसका आंसर क्या है, डी। ओके, तो अगला क्वेश्चन है, in an laminar flow between two fix plate held parallel to each other at a distance D, then shear stress is. देखिए ये हमारी दो प्लेट्स हैं, मैं यहाँ पे एक बनाया था, आपको ड्रॉ कर देता हूँ, ठीक है। ये दो प्लेट्स हैं, ये फिक्स प्लेट्स हैं, ठीक है। तो हम लोग शेयर स्ट्रेस डायग्राम जानते हैं, तो वो किस तरह, इस तरह बनता है हमारा, किस तरह, इस तरह का होता है शेयर स्ट्रेस डायग्राम, ठीक है। इस यहाँ पे मैक्सिमम होता है, maximum at a distance D by two from each plate, तो यहाँ पे तो जीरो होता है, क्या होता है जीरो, तो वन तो गलत है, तो वन ये भी गलत है, वन में ये भी गलत है। अ, टू को देखते हैं, जीरो थ्रू आउट द पासेज, ठीक है, तो जीरो तो होता नहीं है, ठीक है, ये वेरिएशन तो हो रहा है, तो टू भी गलत है। तो थ्री को देखते हैं, थ्री एक राइट आंसर हमको पता है, लेकिन हम लोग फिर भी एक बार पढ़ के चेक करते हैं। Maximum at the plate boundary condition and zero at D by two from each plate, तो यहाँ पे मैक्सिमम है जीरो पे, ठीक है, और जो मिनिमम है या फिर जीरो है वो कहाँ पे हमारा डी बाई टू पे, यानी कि हाफ पे होता है। तो option number B the right answer according to the question. Okay, तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Force of a buoyancy on a floating body is equal to, तो जो भी फोर्स होता है बायोन्सी यानी कि बैक लगता है वो अपवर्ड डायरेक्शन में, अपोजिट डायरेक्शन में, वो किसके बराबर होता है, वो इक्वल होता है आपका जितना भी लिक्विड आपने डिस्प्लेस करा है, क्योंकि उसके इक्वल ही तो वो, अ, फोर्स अप्लाई करेगा, रिएक्ट करेगा, करेगा, ठीक है, जिसको हम लोग न्यूटन थर्ड लॉ भी बोल सकते हैं, ठीक है। तो total pressure on the vertical projection of the body, ये सही है, ठीक है, सही है, लेकिन कौन सा बेस्ट है। Weight of the liquid क्योंकि उसके जो प्रोजेक्टेड एरिया उसी पे तो फोर्स काम करेगा, ठीक है। Weight of the liquid equal to the immersed volume of the body, ठीक है। सी को देखते हैं, weight of the liquid equal to the volume of the body, ठीक है। इन दोनों में डिफरेंस क्या है, weight of the liquid equal to the volume of the body, यानी कि पूरी बॉडी। मान लो कि ये मेरा कोई वाटर लेवल है, यहाँ पे ये मेरी बॉडी है, ठीक है, लेकिन जो मेरा बायंसी फोर्स है वो इस इतना जो वॉल्यूम डिस्प्लेस करा है लिक्विड का उसके बराबर लगेगा। बी और सी में देखते हैं, यहाँ इमर्स वॉल्यूम बोला, यहाँ फुल वॉल्यूम बोला, यानी कि immerse volume will be the right answer, यानी कि option number B is the right answer according to the question. Okay, तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन क्या कहता है, on which of the following principle Bernoulli equation is based. देखिए दो इक्वेशन है आपसे हर बार पूछी जा सकती है, एक कंटिन्यूटी है एक बर्नौली है। कंटिन्यूटी किस पे बेस्ड है, कंजर्वेशन ऑफ मास। बर्नौली किस पे बेस्ड है, कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी जो है आपका conservation of energy will be the right answer according to the question. Okay, तो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। An increase in pressure of 2 bar, 1 bar कितना होता है, ten to the power five pascal के बराबर, ठीक है। Decrease the volume of a liquid by 0.01%, ठीक है, इतना उसमें डिक्रीमेंट होता है। The bulk modulus of that liquid, ठीक है, हम लोग जानते हैं के क्या होता है, के होता है change in pressure upon volumetric strain, ठीक है। चेंज इन प्रेशर कितना अपना 2 bar, two into ten to the power five लिख सकते हैं हम लोग। अब यहाँ पे आपको बार का मतलब पता होना चाहिए, वो हुक्का बार टाइप में नहीं होता, बार का मतलब होता है एक यूनिट है प्रेशर की, 1 bar equal to ten to the power five pascal, यानी कि ten to the power five newton per metre square. Liquid by 0.01% यानी कि ten to the power minus two तो है ही, ठीक है, वो परसेंट है यानी कि ten to the power minus two और हो गया, तो ये कितना हो गया ten to the power minus four, ऊपर जाके क्या हो जाएगा प्लस फोर, यानी कि two into ten to the power plus four, यानी कि option number C is the right answer according to the question. Okay, तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन क्या कहता है, in manometer the fluid whose pressure is being measured have density. देखिए मैनोमीटर में जो भी हमारा फ्लूइड है जिसका हम लोग प्रेशर मेजर करते हैं वो लाइट डेंसिटी का होता है, क्योंकि वो लाइट डेंसिटी का होगा तो उसकी जो आपकी क्या कहते हैं हाइट है, लेंथ है, हमारी जो ट्यूब्स हैं उसमें हम लोग को ज़्यादा शो होगी, यानी कि उसकी डेंसिटी जिसके रेस्पेक्ट में हम लोग मेजर करते हैं उससे लाइट होती है, ठीक है। तो इसको क्या बोलते हैं हम लोग, option number A less than the density of manometric fluid, यानी कि option number A is the right answer according to the question. Greater किसमें होती है, ग्रेटर होती है आपकी जो डिफरेंशियल होता है उसमें। ओके, तो अगला पढ़ते हैं हम लोग, the gauge pressure at a point is equal to, देखिए एब्सोल्यूट जो प्रेशर होता है, ठीक है, वो होता है atmospheric pressure plus gauge pressure. अगर माइनस कर देंगे तो वैक्यूम प्रेशर हो जाएगा। तो गेज प्रेशर क्या है उस पॉइंट पे, गेज प्रेशर के चक्कर में हमारा जो, अ, एटमॉस्फेरिक प्रेशर हम लोग उसको क्या लेके चलते हैं, जीरो लेके चलते हैं। उस कंडीशन में हमारा एब्सोल्यूट प्रेशर भी किसके बराबर हो जाता है, गेज प्रेशर के बराबर हो जाता है, क्योंकि एटमॉस्फेरिक प्रेशर को हम लोग क्या लेके चलते हैं, जीरो लेके चलते हैं। तो gauge pressure at a point is equal to absolute pressure plus atmospheric pressure, तो ये तो नहीं होता है, ठीक है। Absolute pressure minus atmospheric pressure, क्योंकि यहाँ से ये प्रेशर यहाँ पे आके माइनस हो जाएगा, यानी कि option number B is the right answer according to the question. Okay, तो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। The velocity distribution for flow between two fixed parallel plate, ठीक है, पहले मैंने बोला था शेयर स्ट्रेस के लिए, अब बात की गई है वेलोसिटी के लिए। तो वेलोसिटी के लिए क्या होता है, वो होता है आपका इस तरह ये, ठीक है, is constant over the cross section area गलत है, is zero at the plates increase linearly, linearly increase नहीं होता, ठीक है, पैराबोलिकली इंक्रीज होता है। लीनियरली कौन सा वेरी करता है, शेयर स्ट्रेस वेरी करता है, ठीक है, ध्यान रखना। जो वेलोसिटी है वो पैराबोलिक वेरी करती है और जो शेयर स्ट्रेस है वो लीनियरली वेरी करती है, ठीक है। सी क्या कहता है, varies parabolically across the section, यानी कि सी एक राइट आंसर है। डी कर सकते हैं इज जीरो इन मिडल, तो यहाँ ही इसको हम लोगों ने कट कर दिया, ठीक है, यानी कि option number C the right answer according to the question. Okay, अगला क्वेश्चन है what is the reciprocal of density. देखिए डेंसिटी का इक्वल टू होता है मास अपॉन वॉल्यूम, इसका जो रेसिप्रोकल है वो क्या है आपका स्पेसिफिक वॉल्यूम, ठीक है, यानी कि option number D is the right answer according to the question. Okay, which of the following is incorrect about the wetting fluid. जो वेटिंग फ्लूइड होता है जो गीला कर देता है उसके रेस्पेक्ट में कौन सा गलत है। Adhesive force is less than the cohesive force. देखिए एडेसिव फोर्स ज्यादा होगा तभी वो उसको वेट कर पाएगा, तो ये तो हमारा गलत है, ठीक है, यही हमारा गलत है, ठीक है। Option number A is the right answer according to the question, क्योंकि यहाँ पे हमसे गलत ही पूछा है, क्योंकि एडेसिव फोर्स अगर ज़्यादा नहीं होगा यानी कि कोहेसिव फोर्स ज़्यादा होगा तो गीला कर ही कैसे देगा, ठीक है। तो इसका आंसर क्या होगा, option number A is the right answer. Okay, अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, which of the following fluid can be classified as Bingham plastic fluid. तो बिंगम प्लास्टिक फ्लूइड वो होते हैं जिनमें हम लोगों को इनिशियली थोड़ा स्ट्रेस लगाना पड़ता है, तो उसका जो बेस्ट आंसर है वो क्या है हमारा, टूथपेस्ट, ठीक है, टूथपेस्ट। प्रिंटर में आपको कोई स्ट्रेस लगानी है नहीं, वो फ्लो हो जाएगा, ठीक है।
जिप्सम सॉल्यूशन में आपको कोई स्ट्रेस लगानी नहीं, फ्लो हो जाएगा। ह्यूमन ब्लड में फ्लो हो जाएगा, ठीक है। टूथपेस्ट में जब टूथपेस्ट को उल्टा करते हो तो आप फ्लो होता है क्या? नहीं, आपको उसको दबा के प्रेशर लगा के निकालना पड़ता है, यानी कि इनिशियली उसको कुछ स्ट्रेस की नीड होती है, यानी कि option number D is the right answer according to the question. Okay, आपने डायग्राम भी देखा होगा, ठीक है, आपको मैं रिकॉल करा देता हूँ इस तरह, ठीक है। ये डायग्राम होता है, यहाँ पे, यहाँ से बिंगम प्लास्टिक फ्लूइड चालू होता है, ये बिंगम प्लास्टिक, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। A circular disc of plate dia 1.6 meter is immersed vertically in liquid, ठीक है, वर्टिकली इन लिक्विड है, ठीक है। The top most point of disc is just touch the surface, यानी कि ये हमारा वाटर सरफेस है। The depth of centre of pressure, तो इसका आप लोग फॉर्मूला याद रख लो, फाइव बाई एट ऑफ इसका जो भी डेप्थ है, ठीक है। कितना डाया, 1.6 इसका डाया है, ठीक है। 8 से 2 टाइम जाएगा और पॉइंट टू रहेगा, और पॉइंट टू का 5 में करोगे तो 1 आएगा, यानी कि option number B is the right answer according to the question. Okay, तो यहाँ पे 40, ओके, हम लोगों ने 40 क्वेश्चन कंप्लीट कर लिए। ओके, तो हर एक क्वेश्चन को मैंने शॉर्ट ट्रिक से इस तरह मैंने आपको यहाँ पे इसका बताया कि फाइव बाई एट आप याद रख लो, यहाँ पे कि ये चला गया, फाइव बाई एट याद रख लो, क्योंकि मैं नहीं चाहता आप लोगों को मैं आपको फॉर्मूला रटाऊँ, ठीक है। मैं बोलूँ कि H bar equal to I X X upon A X bar plus X bar, इसको सॉल्व करो, सीधा फंडा है, व्हाट इज द आउटपुट। आपको एग्जाम में ये सब सॉल्व करने की नीड नहीं है, आपको आउटपुट पे फोकस करना है, ठीक है। फाइव बाई एट ऑफ डाया होता है अगर वो सरफेस को टच करता है। अगर डेप्थ यहाँ होती तो जितनी भी डेप्थ होती एच, उसको हम लोग ऐड कर देते और H plus five by eight of D हो जाता फिर। ओके, तो ये इस तरह आप लोगों को मैंने, मेरा ट्राई रहता है कि आपको जो पॉइंट टू पॉइंट है, कम टाइम में ज़्यादा नॉलेज देने का। ओके, आई होप कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, ठीक है। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। आप लोग जितना लाइक करोगे, वीडियो को जितना शेयर करोगे, तो हम लोगों को भी पता चलेगा कि आप लोग हमारा कंटेंट पसंद कर रहे हैं, जिससे हम लोग और भी ज़्यादा मस्त कंटेंट आप लोगों के लेके लिए आएंगे, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो में बनाना जा-, चाहता हूँ, आप लोगों से कंसर्न करना चाहूँगा, ठीक है। आप लोग कमेंट में कमेंट करके बताइएगा कि एक कन्फ्यूज़न रहता है बच्चों को कि वन के जी इजकल टू वन लीटर कैसे हो सकता है। पहली बात कि यूनिट भी डिफरेंस है, ये के जी है, ये लीटर है, तो ये इक्वल कैसे हो सकते हैं, ठीक है। वन के जी is equal to one litre, ये कैसे हो सकता है? तो इसमें जो कन्फ्यूज़न है वाटर के रेस्पेक्ट में मैं बोल रहा हूँ, तो कैसे होता है, उस टॉपिक के ऊपर मैं एक वीडियो लेके आने वाला हूँ, जिससे आपका जो नॉलेज बेस बेसिक यूनिट का कॉन्सेप्ट है वो एकदम क्रिस्टल क्लियर हो जाएगा। ओके, तो बस इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then be happy, keep learning and keep smiling.